आप सभी का स्वागत है success key98 में। और शाम को 6 बजे जैसे मैंने आप सभी को बोला था रेगुलर क्लास चलेगा। और थोड़ा मैं काम कर रहा हूं बहुत बेसिक के ऊपर, जिनको मैथ से बहुत डर लगता है। हालांकि मुझे यह भी याद है कि आप सभी का एग्जाम जो है ना सीएचएसएल वाला या सीजीएल वाला, वो आपका अगस्त के बाद सारा लाइन एग्जाम से है, Railway का अभी कोई खबर नहीं है। तो उसके लिए अलग से ना 500 क्वेश्चन का सेट भी मैं आपको कराऊंगा, मैथ का, Reasoning का भी और जीके का 1500 क्वेश्चन। इतना मुझे याद है, ऐसा नहीं है कि मैं छोड़ दूंगा, लेकिन थोड़ा बेसिक के ऊपर काम कर रहे हैं। तो आज का क्लास है आपका क्यूब के ऊपर। कहने का मतलब है ना, देखो एग्जाम में कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्यूब। अगर कोई सवाल आपके पास है और उस सवाल के बीच में, मध्य में अगर आप सभी के पास ऐसे दिया गया है, सवाल लंबा है, बीच में ये है, तो अब सवाल तो दूर, सवाल को तो खत्म करने में जो टाइम लगेगा ही लगेगा पूरा, पहले उस सवाल के बीच में जो ये पार्ट है इसको सॉल्व करने में टाइम लगेगा। आप क्या करेंगे, तिरालीस का गुना तिरालीस से करेंगे, या फिर जो पता है जो मैंने सिखाया स्क्वायर वाला, वर्ग वाला, अगर वो भी कर देते हैं। मान लो अगर मैंने आपको वर्ग सिखा दिया है, किसी भी नंबर का वर्ग फटाफट कैसे करेंगे, दो संख्या हो तीन संख्या हो, कैसे किया जाएगा, अगर वो भी आपको पता है तो क्या करेंगे आप, ये करेंगे, तीन का स्क्वायर आप करेंगे नौ और पच्चीस से सात घटा देंगे, आप बोलेंगे भैया हो गया, ये तो वर्ग हुआ। अब एक तिरालीस और गुना कर रहा है तो फिर टाइम लगेगा, लगेगा ना जी। तो फास्ट कैसे कर सकते हैं, किसी भी नंबर का क्यूब बहुत जल्दी कैसे कर सकते हैं, बहुत आसान तरीका है। और मेरा मानना है ना, जितने भी मेरे भाई बहन जो क्लास फाइव में पढ़ते हैं, टेन में पढ़ते हैं, सबको समझ में आएगा, मतलब सबको। अब ऐसा ही कोई लोग हो जिनको समझ में नहीं आएगा, जो बोलेंगे भैया मुझे पढ़ने का मन नहीं करता है, मुझे इंटरेस्ट नहीं है, तो भाई आप फॉर्म क्यों फिलअप कर रहे हैं, अपना भी टाइम खराब कर रहे हैं और अपने मम्मी पापा का भी टाइम खराब कर रहे हैं, ठीक है ना। देखो चार चीज आपको करना है, क्या क्या भैया, आपको क्यूब निकालना है ना। मान लो एग्जाम्पल ले लो तेरह, एक मान लो आप इकतीस, या मान लो आप बाईस, या मान लो आप कुछ भी मान सकते हो ना, आप मान लो तेईस।
तेईस मान लो, सत्ताईस मान लो। भैया ये क्या लिखे हैं, इसका कहने का मतलब है ना, आपको चार चीज याद रखना है। कैसा भी संख्या हो आप कर लोगे भाई। जो भी नंबर एक से स्टार्ट हो रहा है, यानी तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस तक, इसका क्यूब फटाफट कैसे निकालेंगे। इसका मतलब क्या भैया, जो भी नंबर जिसके अंत में एक है, जैसे इकतीस, इकतालीस, इक्यावन, इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी और इक्यानवे। चौथा नंबर क्या है, जो नंबर अपने आप में डबल है, कहने का मतलब है तैतीस, चौवालीस, पचपन, छाछठ, सतहत्तर, अट्ठासी, ऐसे निन्यानवे। चौथा का मतलब क्या है भाई, कैसा भी नंबर इनको छोड़कर, यानी चौबीस, पच्चीस, पैंतीस, छियालीस, सैतालीस, सत्तासी, कैसा भी नंबर, बस ये चार स्टेप है। तो पहले वाले को पहले समझते हैं, जो संख्या एक से स्टार्ट हो रहा है उसको कैसे करना है, ठीक है। इतना तो समझ गए होंगे ना मैं क्यों लिखा हूं बोर्ड में। देखो अब मानकर चलो ना, आपको तेरह का निकालना है, जो संख्या एक से स्टार्ट हो रहा है कैसे निकालेंगे। अगर तेरह का क्यूब निकालना है भाई, क्यूब निकालना है तो कैसे निकालेंगे फटाफट। करना क्या, बहुत सिंपल है। निकाल रहे हैं, निकाले ना, आपको क्या करना है, ये जो दिखाई दे रहा है ना, इसको बस ऐसे लिख देना है, हो गया भैया। देखो तो, देखो तो मुझे कम से कम। उसके बाद तीन का स्क्वायर करना है, तीन का वर्ग कितना होता है, अरे भैया नौ होता है, लिखिए तो, लिख दिए। तीन का क्यूब कितना होगा, अरे भैया सत्ताईस होता है, लिखिए तो, लिख दिए। ठीक, कितना नंबर दिखाई दे रहा है, एक, दो, तीन, और इसको पूरा चार लेंगे। ठीक, तो करना क्या है, ये पहला वाला और ये लास्ट वाला को छोड़ देना है, जो बीच में संख्या नजर आ रहा है ना उसको डबल कर देना है। नौ का डबल कितना होगा, आप बोलेंगे अट्ठारह। तीन का डबल कितना होगा, आप बोलेंगे छह। अब जोड़ देना है, वहां से कितना उतरेगा, सात उतरेगा, जो दो है वो इसमें जुड़ जाएगा, तो अट्ठारह और नौ सत्ताईस, वो दो उनतीस, उनतीस का नौ उतरेगा, दो फिर इसमें आ जाएगा, छह तीन नौ, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह का एक उतरेगा, एक इसमें जुड़ जाएगा, एक और एक दो, आंसर हो गया। नहीं समझ में आया और सवाल लेकर समझाते हैं, ठीक, नहीं समझ में आया ना, अगला सवाल लेते हैं। मानकर चलो मेरे भाई जो भी देख रहे हैं कि चौदह पर आ जाते हैं, चौदह का क्यूब क्या होगा, देखो आपको एक चौदह ऐसे लिख देना है, एक नंबर दो नंबर, चार का स्क्वायर करना है, वर्ग कितना होगा? सोलह होगा भैया। तीसरा नंबर चार का क्यूब कितना होगा? चौसठ, चौथा नंबर हो गया। पहला वाला अंतिम वाला को छोड़ देना है, बीच वाले को डबल कर देना है, सोलह का डबल बत्तीस, चार का डबल आठ। अब वहां से चार उतरेगा बस, और ये छह इसमें जुड़ जाएगा, बत्तीस और सोलह अड़तालीस और छह चौवन, चौवन का चार उतरेगा, पांच फिर इधर आ जाएगा घसक कर, आठ चार बारह, बारह पांच सत्रह, सत्रह का सात उतरेगा, एक इसमें आ जाएगा, सत्ताईस सौ चौवालीस। कुछ भी हो, कैसा भी हो सवाल आप निकाल सकते हो, ठीक। तो पहला वाला स्टेप तो आप सभी समझ गए होंगे। तो आज का पहला होमवर्क पहले वाले से है, आपको पंद्रह का क्यूब निकालकर बताना, ये होमवर्क है। दूसरे वाले को सीखते हैं, ये वाला आपका होमवर्क है, दूसरे वाले को सीखते हैं। जो संख्या एक से खत्म हो रहा है, तो अब कैसे नहीं, मान लो इक्कीस का निकालना है, इक्कीस का क्यूब कैसे निकालेंगे? अगर बारह का निकालना होता तो ऐसे बारह लिख रहे थे ना, लेकिन अब एक अंत में तो उधर से लिखेंगे, उधर से तो दो और एक ऐसे लिखेंगे। अब बारह का निकालना होता तो ऐसे ही लिख रहे थे, जिसके लास्ट में एक है, शुरुआत में एक था तो ऐसे लिख रहे थे, अब लास्ट में एक है तो ऐसे लिखेंगे उधर से, ठीक है। अब दो का स्क्वायर करिए, कितना होगा भाई? चार। पहला स्टेप। दो का क्यूब कितना होगा? आप बोलेंगे आठ। हो गया भैया, हुआ नहीं है ना। पहला वाला अंतिम वाला छोड़ना है, मिडिल वाले को डबल करना है, चार, चार का आठ, अब हो गया एक, चार प्लस दो छह, आठ चार बारह का दो और आठ प्लस एक नौ, अब हो गया नाइन टू सिक्स वन। नहीं समझ में आया, अलग सवाल लेते हैं। देखो अब थर्टी वन को करते हैं, मान लो इकतीस का करना है, कैसे करेंगे? एक खत्म हो रहा है तो उधर से क्या लिखेंगे? तीन और एक, दो संख्या हो गया। तीन का वर्ग कितना होता है? तो आप बोलेंगे भैया नौ होता है। बहुत बढ़िया। तीन का क्यूब कितना होता है? आप बोलेंगे भैया सत्ताईस होता है। मैं बोलूंगा बहुत बढ़िया। पहला वाला और ये वाला छोड़ना है, मध्य मिडिल वाले को डबल करना है, नौ का डबल अठारह, तीन का डबल छह, ठीक। एक का एक उतरेगा, छह तीन नौ उतरेगा, अठारह नौ सत्ताईस का सात उतरेगा और सत्ताईस में दो जुड़ेगा उसका, तो इतना होगा।
समझ में आ रहा है? आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा है? बहुत लॉलीपॉप है, कुछ सवाल में है नहीं। तो दूसरे वाले जो स्टेप है ना, इसमें आपका होमवर्क रहने वाला है 41 का क्यूब क्या होगा। ठीक, तीसरे वाले पर आते हैं। जो संख्या अपने आप में डबल है, 22, 44, 66, 33, 99, जो मन वो। मान लो 22 का निकालना है तो 22 का हम क्यूब कैसे निकाल सकते हैं भैया? करना क्या है, पहला संख्या वही, दूसरा संख्या वही, यानी हर संख्या अपने आप में डबल है। तो यहां पर क्यूब लिखना है, दो का क्यूब आठ, दो का क्यूब आठ, चार आठ लिख लीजिएगा और सब क्यूब करना है। दो का क्यूब कितना होता है? दो चार आठ आठ आठ। पहला वाला अंतिम वाला छोड़ दो, बीच वाले को डबल कर दो, आठ का डबल सोलह, आठ का डबल सोलह। ठीक, मैंने क्या बोला, अगर मान लो ना भाई, अगर ये 33 का क्यूब करना होता तो क्या करते, तीन का क्यूब सत्ताईस, चार सत्ताईस लिखते हैं। ठीक, वो आते हैं उस सवाल पर, पहले इसको सॉल्व करते हैं। तो उसका आठ यहां पर उतरेगा, सोलह आठ चौबीस का चार उतरेगा, सोलह आठ चौबीस उसका दो जुड़ेगा छब्बीस, और आठ में दो जुड़ेगा दस। आंसर हो गया one zero six four eight. ठीक है, अब थोड़ा तैतीस वाले पर करते हैं, तैतीस वाला कैसे होगा देखो एक बार ध्यान से। तैतीस का अगर हमें क्यूब निकालना है तो आपको मैंने बताया ना चार लिखना है। अगर जो संख्या अपने आप में डबल है तो तीन का क्यूब कितना होता है भाई? आप बोलेंगे सत्ताईस होता है भैया। कितना सत्ताईस लिखना है? चार। एक पहला लास्ट बीच वाले को डबल करना है, तो एक सत्ताईस, दो सत्ताईस, तीन सत्ताईस, चार सत्ताईस। अगर यही चौवालीस हो तो क्या करते हैं, चार चौसठ लिखते हैं। अंतिम वाला और पहला वाला छोड़ देना है, बीच वाले को डबल कर देना है। सत्ताईस का डबल चौवन होता है। ठीक, जोड़ दीजिए, उसका बस सात उतरेगा, दो इसमें जुड़ेगा। ठीक, चौवन प्लस सत्ताईस कितना होता है, तो आपका होगा इक्यासी। इक्यासी प्लस दो तिरासी, तिरासी का तीन उतरेगा, आठ इसमें जुड़ेगा। चौवन सत्ताईस इक्यासी और आठ एट्टी नाइन का नाइन जुड़ेगा, आठ इसमें जाएगा, सत्ताईस और आठ पैंतीस। निकाल लो। अब बोलेंगे भैया बिल्कुल एग्जैक्टली यही है। ठीक, तीनों चीज समझ में आया ना? अब आप थोड़ा सा होमवर्क ले लेना, आपका होमवर्क है इस स्टेप से चौवालीस का क्यूब आपको बताना है। ठीक है, अब आते हैं अंतिम वाले में, तेईस या फिर आपका बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस, पैंतीस, सैंतीस, संतावन, अंठावन, कुछ भी, तब कैसे निकालेंगे? मान लो आपके सामने तेईस दिखाई दे रहा है, इसको थोड़ा अच्छे से समझना। तेईस का निकालना है ना, क्यूब क्या करेंगे? दो संख्या नजर आ रहा है भाई, कितना संख्या? दो संख्या। तो पहला वाला संख्या का क्यूब, दो का घनमूल कितना होगा? आठ होगा, दो चार आठ, ठीक। तीन का घनमूल चार तो लिख ही रहे, तीन का घनमूल सत्ताईस, तो एक संख्या हो गया, अंतिम का दो संख्या हो गया। अब बीच का दो क्या करेंगे, ध्यान से सुनो। पहले संख्या का वर्ग चार, वर्ग करने के बाद दूसरे संख्या से गुना कर देंगे। पहले संख्या का वर्ग कितना होगा? दो दूनी चार, चार तिया बारह, यानी बीच में बारह होगा। फिर दूसरे संख्या का वर्ग कितना होगा? नौ, नौ दूनी अठारह। क्या किए? पहले संख्या का घनमूल क्यूब आठ, फिर अंतिम सेकेंड संख्या का घनमूल सत्ताईस लिख लिए, बीच में दो संख्या आएगा, क्या करना है? दो पहले संख्या का वर्ग चार, चार आने के बाद दूसरे संख्या से गुना बारह, फिर दूसरे संख्या का वर्ग तितरी के नौ और फिर पहले संख्या से गुना कितना? अट्ठारह। पहले वाले को छोड़ दो, स्टार्टिंग वाले को छोड़ दो, मिडिल वाले को डबल कर दो, अट्ठारह का डबल छत्तीस, बारह का डबल चौबीस, इसका सात उतरेगा। छत्तीस और अट्ठारह चौवन होता है, चौवन और दो छप्पन होता है, चौबीस और बारह छत्तीस होता है, छत्तीस और पांच इकतालीस होता है, और पांच इसमें जुड़ेगा और चार, इकतालीस का चार जुड़ेगा, आठ चार बारह, आंसर हो गया वन टू वन सिक्स सेवन। और अलग अलग निकाल कर दिखाते हैं ताकि ये चीज आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। आ, मान लो आप सभी एक सवाल, मान लो आप सभी ना बयालीस का निकालना है, बयालीस का कैसे निकालेंगे? पहले चार का घनमूल चार सोलह चौसठ लिख लो भाई, चुपचाप लिख लिए भैया। दो का घनमूल आठ लिख लिए भैया। अब पहले का वर्ग सोलह, सोलह इंटू दो बत्तीस, वो भी हो गया भैया। चार का स्क्वायर सोलह, सोलह इंटू दो बत्तीस। अब दूसरे संख्या पर आते हैं, दो का वर्ग चार और फिर चार चौके सोलह, ठीक, क्लियर। दो चार, चार चौके सोलह। अब क्या करना है, पहले वाले को छोड़ना है, इसको छोड़ना है, बीच वाले को डबल करना है। बत्तीस का डबल चौथा, सोलह का डबल बत्तीस, आठ उतरेगा इसका। बत्तीस और सोलह कितना होता है? अड़तालीस होता है, अड़तालीस का आठ उतरेगा, ठीक।
चौसठ और बत्तीस कितना होगा? साठ तीस नब्बे छियानवे, छियानवे और इसका कितना है चार, छियानवे और चार सौ, सौ का जीरो उतरेगा। यहीं पर आप मार खाइएगा, अच्छे समझिएगा। ये आठ उतरा, बत्तीस और सोलह अड़तालीस का आठ उतरा, चार इसमें जुड़ेगा, चौसठ और बत्तीस छियानवे प्लस चार सौ, सौ का जीरो उतरेगा। अब सौ का जो जीरो उतरा दस है इसमें जुड़ेगा, तो चौसठ और आपका दस कितना होगा? चौहत्तर। Seven four zero double eight ये आपका आंसर होगा। ठीक, एक बार एक एक स्टेप को अच्छे से आप सभी जो है देख लीजिए, क्योंकि सारा क्लास जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको यही बोलूंगा हर एक क्वेश्चन। अब ये चीज आपको समझ में आ गया होगा तो आज का जो होमवर्क है ना वो आप ले लेना। लास्ट वाले में आपको क्या करना है, बावन और बावन और तिहत्तर का आपको बताना है घनमूल क्या होगा। ये आपका क्वेश्चन है। आई थिंक सभी को क्वेश्चन क्लियर, बहुत बेसिक से काम कर रहे हैं क्योंकि अपने पास बहुत टाइम है अभी, तो मैथ का एक एक चीज बहुत प्यार से सीखना है। क्लास अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। बाकी शाम को छह बजे ही आपका क्लास रेगुलर बेसिस पर आएगा, संडे को छोड़कर सिर्फ, ठीक है। चलिए।